टीवी के पॉपुलर शो Anupamaa से Rupali ganguly ने घर घर में अपनी पहचान बनाई है। कुछ समय पहले ही टीवी एक्ट्रेस ने मां बनने के बाद की चुनौतियों को लेकर खुलकर बात की थी। उन्होंने कहा था कि बच्चे को जन्म देने के बाद अचानक वजन बढ़ जाता है और फिर आप खुद को आईने में देखना बंद कर देते हैं। Rupali ganguly ने कुछ समय पहले रणवीर इलाहाबादिया को दिए इंटरव्यू के दौरान यह बताया था। बातचीत के दौरान रणवीर ने रूपाली से बातों ही बातों में पूछा कि क्या कभी ऐसा हुआ कि वह खुद को भूल गई। इस पर रूपाली ने कहा, बेशक, लेकिन जब आप एक गृहिणी के रूप में साढ़े छः साल तक घर पर होती हैं तो बच्चे के जन्म के बाद आपकी कमर 24-25 से अचानक 40 हो जाती है। आप खुद को आईने में देखना बंद कर देते हैं। उन्होंने आगे कहा, लोग कहते हैं कि मोनिशा साराभाई का बहुत अधिक वजन बढ़ गया है। आंटियां तो बस यही कहती हैं, लेकिन ऐसी बातें वाकई एक महिला को दुख पहुंचाती है जो पहले से ही कई चीज़ों से जूझ रही होती है। डिलीवरी के बाद बहुत सी चीज़ें होती हैं, मैंने हमेशा काम किया है। इसके बाद Rupali ganguly ने कहा कि वह सीरियल Sarabhai vs Sarabhai में 90 के किरदार मोनिशा साराभाई से खुद को रिलेट करती हैं। Rupali ganguly ने कहा, मैं घर आती तो एक चप्पल यहाँ और दूसरी वहाँ होती। मैं मोनिशा साराभाई थी। मेरी माँ ने मुझे बहुत प्यार से पाला है, लेकिन मैं फिर भी बहुत पहनती थी। फिर आप बहुत सारी जिम्मेदारियों के साथ शादी करते हैं। ऐसा नहीं है कि पति ने जिम्मेदारियां नहीं बांटी। वह मेरे साथ थे और मेरे पति ने एक बार भी मुझसे नहीं कहा कि मैं बदसूरत हूँ या मोटी हूँ। मुझे नहीं लगता कि उन्हें इस बात का एहसास भी हुआ कि मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ। Rupali ganguly ने बताया कि महिलाएं खुद को कमतर महसूस करती हैं। उन्होंने कहा, खुद को स्वीकार करने के लिए आप प्लस साइज के कपड़े ढूंढती हैं, कहीं न कहीं आपकी आत्मछवि को धक्का लगता है। आप कहीं न कहीं खुद को कमतर महसूस करती हैं। इस अपडेट पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।